Hello friends, welcome to EduHub online classes. मैं हूं जयंत। तो दोस्तों आज मैं आपके साथ में रीट से रिलेटेड एक अपडेट आ रहा है जो आपके साथ शेयर करते हैं। तो रीट के लिए दोस्तों दो अलग-अलग कमेटी अब बन चुकी है। एक कमेटी चाहती है कि जो ये रीट का एग्ज़ाम है वो हो जाना चाहिए रद्द, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारा घपला हुआ। और एक कमेटी चाहती है कि आपके जो पद है पदों में होनी चाहिए वृद्धि। तो दो अलग-अलग जो है कमेटी अब बन चुकी है दोस्तों। तो रीट के पद रद्द करने, इस रीट का जो एग्जाम हुआ है इसको रद्द करने की बात क्यों हो रही है, तो आपको सारे फैक्ट बता देता हूं मैं। क्योंकि दोस्तों भजन लाल की अभी गिरफ्तारी हुई है, उससे भी पता चल रहा है कि रीट का जो आपका एग्जाम कंडक्ट कराया आपने जो 2021 के अंदर, इसका पेपर तो 100% लीक हुआ है, ठीक है। इसका पेपर 100% जो है ये मान सकते हो, अभी तक बहुत सारी गिरफ्तारियां हो चुकी है, उन सभी के बेसिस के ऊपर यह अनुमान लगाया जा सकता है कि आपका रीट का 2021 में पेपर तो लीक हुआ है, ठीक है। और पेपर रद्द इसलिए होना चाहिए क्योंकि जो विद्यार्थी बहुत ही मेहनत करके भी इसमें अच्छा स्कोर नहीं कर पाता, उसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि जो पेपर को लीक करा रहे हैं उनके पास पेपर पहुंच जाता है। तो सबसे बड़ी बात कि भजन लाल के पास पेपर कैसे पहुंचा, इन सभी तथ्यों के ऊपर जो है सीबीआई जांच होनी चाहिए। इस पे सीबीआई जांच की मांग इसलिए ही की जा रही है कि पता चले कि ये क्यों हुआ। इतने सालों बाद एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है बोर्ड के द्वारा, उसके बाद भी बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ हो रहा है, तो ये बिल्कुल गलत है। तो एग्जाम रद्द कराना जो है एकदम सही बात है, मैं भी इस बात को सपोर्ट करता हूँ। 70% मेरे भी ओपिनियन से इस रीट को कैंसिल कर देना चाहिए। अब आप बोलोगे दोस्तों कि सर आप गलत बोल रहे हो, लेकिन दोस्तों ये मेरा ओपिनियन है। मैं भी चाहता हूं कि इस बार जो रीट का एग्जाम हुआ है <coughs> वो रद्द हो जाना चाहिए, क्योंकि उसमें पारदर्शिता की कमी थी, ट्रांसपेरेंसी बिल्कुल नहीं थी, पेपर जो है बच्चों के पास पहले ही पहुंच चुका था। तो ये तो बात हो रही है कि रीट के जो एग्जाम हुआ है उसको रद्द करने की। अब एक दूसरी कमेटी जो है दोस्तों वो क्या चाहती है कि रीट का सर्टिफिकेट रद्द ना हो, रीट का एग्जाम रद्द ना हो, पदों में हो जाए वृद्धि। पचास हजार पद की बात की जा रही है, लेकिन दोस्तों पदों में वृद्धि को लेकर साफ कहा गया है कि पदों में वृद्धि जो है केवल मुख्यमंत्री के हाथ में है, सीएम के हाथ में ही है पदों में वृद्धि, इसके अलावा कोई भी इस पे कुछ काम नहीं कर सकता। साफ साफ बोल दिया गया है, साफ साफ बयान आया है कि सीएम के हाथ में है पदों में वृद्धि को लेकर कोई भी अपडेट। अगर पदों में वृद्धि होती है तो इससे बहुत सारे बच्चों को फायदा होगा, कट ऑफ भी कम जाएगी और बहुत सारे बच्चों को इससे फायदा होगा। लेकिन जिन बच्चों के अच्छे नंबर आए हैं वो ही लोग चाहते हैं कि पदों में वृद्धि हो, ये बात भी है। और दूसरा, जो पदों में वृद्धि से रिलेटेड सीएम साहब ने एक बयान दे दिया पहले ही कि वो इस बार रीट में पदों में वृद्धि ना करते हुए नई वैकेंसी को मई जून के अंदर लेकर आएंगे 2022 में। लेकिन दोस्तों ये तो एक बात थी, मुझे नहीं लगता कि मई जून के अंदर आपका रीट दोबारा से आने के कोई भी चांसेस हैं। तो अभी हाल फिलहाल कुछ भी क्लियरेंस नहीं आ रही है, पेपर रद्द कराने की मांग थोड़ी तेज हो गई है। उसी बात को लेकर कहा जा रहा है कि पेपर जो है इस बार का रद्द हो जाना चाहिए, नेक्स्ट नए सिरे से हमें पूरा फ्रेश तैयार करके रीट दोबारा से करवाया जाना चाहिए। ये बहुत बच्चों की मांग अब इसलिए हो रही है क्योंकि इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा घोटाला और घपला देखने को मिला है। तो दोस्तों अभी हाल फिलहाल यही अपडेट है कि पदों में भी वृद्धि हो सकती है, इसकी भी बात चल रही है और रीट कैंसिल भी हो सकता है। जैसे ही कोई क्लियर अपडेट आएगा तो मैं आपको इसी चैनल के माध्यम से अपडेट करूंगा। आप भी अपने अपने ओपिनियन शेयर कीजिए, क्या रीट रद्द होना चाहिए या जो आपके पदों में वृद्धि हो जानी चाहिए। आपके क्या अपडेट है आप भी प्लीज इस वीडियो के कमेंट में जरूर बताइएगा। Thank you, have a nice day, bye bye.